हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग अपने इस वीडियो में Mensuration पढ़ना शुरू करेंगे दोस्त। Mensuration बोले तो क्षेत्रमिति। यहाँ पर ये जो चैप्टर है इसमें class nine, class eight, class seven, class ten, आपका competitive लेवल, ये सारे को पकड़ता है दोस्त। हर जगह पर बहुत सारे क्वेश्चंस इस क्षेत्रमिति, जिसको हम लोग Mensuration बोलते हैं, इससे आता है। अगर हम लोग इसके सारे फार्मूलेज को समझ लें, जितना भी फार्मूला इसमें जो यूज़ किया जाता है, अगर उसको समझ लें तो हम लोग को याद नहीं करना पड़ेगा। बहुत सारे लोग बोलते हैं सर ये बहुत टफ चैप्टर है, इसको समझना बहुत मुश्किल है, इसके सारे फार्मूलेज को सर रटना पड़ता है। बिल्कुल नहीं दोस्त, रटना बिल्कुल नहीं पड़ेगा, आप रटना तो भूल ही जाओ। बस थोड़ा सा समझना है, थोड़ा सा प्रैक्टिस करना है, बाकी पूरा फार्मूला आपके दिमाग में रहेगा। पूरा का पूरा फार्मूला एकदम नहीं रटना है दोस्त। No need to remember, no need to memorize. What have you to do is you need to just practice it, just have a look of it, और ये पूरा का पूरा आपके दिमाग में बैठ जाएगा। हम ट्राई करते हैं आपके दिमाग में बैठाने का। समझने की कोशिश करना है दोस्त कि कैसे फार्मूला डिराइव होता है। फार्मूला का डेरिवेशन अगर आपके दिमाग में बैठ जाता है तो आपको याद ही नहीं करना पड़ेगा। अगर कोई आपसे पूछता है कि सर आप ये बताइए कि एक rectangle यानी कि आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, आपके मुंह से फट से निकलता है सर लंबाई गुने चौड़ाई होता है, सर लेंथ इंटू ब्रेथ होता है। परफेक्ट। आपसे कोई पूछता है सर square का क्या होता है, वर्ग का क्या होता है, तो आप फट से बोल देते हैं कि भुजा square होता है, मतलब साइड इंटू साइड होता है। जैसे एक एक करके हम लोग समझते हैं दोस्त, ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा, ये हर जगह पर बहुत सारा क्वेश्चंस को ये हैंडल करेगा। जैसे अगर हम बात करें triangle से शुरू करते हैं दोस्त। triangle, अगर triangle का हम बात करें, एरिया क्या होता है? triangle का एरिया दोस्त, अलग अलग triangle का अलग अलग एरिया हम लोग निकालते हैं। इसका जो सबसे स्टैंडर्ड फार्मूला होता है triangle का, one by two into base into height होता है दोस्त। ये एरिया ऑफ triangle, हम सारा एरिया आज पढ़ रहे हैं दोस्त, एरिया पढ़ रहे हैं। एरिया ऑफ triangle क्या होता है? One by two into base into height. One by two किसको बोलते हैं? बेस इंटू हाइट को। ये अगर इसको triangle ए बी सी और ये डी है, तो ए डी जो होता है हमारा हाइट होता है और बी सी जो होता है ये हमारा बेस होता है। यानी area of triangle one by two into base into height हुआ, यानी कि ये बेस और ये हमारा हाइट, इसको बोलते हैं एरिया ऑफ triangle दोस्त।
ये तो हमारा एक नॉर्मल कोई भी triangle, राइट एंगल triangle अगर होगा, यानी कि समकोण त्रिभुज होगा, तो इसका हम लोग ऐसे निकाल लेंगे। अगर कोई बोलता है इक्विलेटरल triangle होता है, इक्विलेटरल triangle होगा, इसका फॉर्मूला क्या होगा, यानी जिसका तीनों साइड बराबर होता है उसको क्या बोलते हैं दोस्त, इक्विलेटरल triangle बोलते हैं। मतलब अगर ये एक triangle है, इसका तीनों साइड बराबर है, देखिए हम यहाँ पर सिंगल डैश मारे हैं दोस्त, ये सिंगल जो डैश होता है ये इंडिकेट करता है कि तीनों साइड बराबर है। कोई सिंगल डैश भी लगाता है, कोई डबल डैश भी लगाता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, बट तीनों में सेम लगना चाहिए तो पता चलेगा कि तीनों का साइड बराबर है। इसका मतलब क्या हो गया, सारा एंगल साइड 60 डिग्री है। इक्विलेटरल triangle का फॉर्मूला होता है तीनों साइड बराबर होना और तीनों एंगल का 60 डिग्री होना, ये इक्विलेटरल triangle का पहचान है दोस्त। अब इसका फॉर्मूला क्या होता है दोस्त, root three by four into A square. आप बोलेंगे सर ए square क्या है, ए square मतलब ये साइड, ये जो साइड है दोस्त ये इसको बोलते हैं ए। दोस्त इसका डेरिवेशन भी आसान है, बहुत टफ नहीं है डेरिवेशन। कैसे इसको निकालते हैं, हम लोग के पास ऑलरेडी इसको निकालना है, अभी उसकी ज़रूरत नहीं है, नहीं तो हम आपको वो भी निकाल के दिखा देंगे, कभी अलग वीडियो में बनाएँगे इसका डेरिवेशन। इसका डेरिवेशन हम हर फार्मूले का डेरिवेशन आपको सिखा देंगे, एक अलग वीडियो बनाएँगे उसके लिए दोस्त, बना के आपको सब सिखा देंगे। तो इसका हम लोग इक्विलेटरल triangle का जो एरिया होता है root three by four into A square होता है दोस्त। क्लियर है। अब मान लेते हैं स्केलन triangle है, मतलब विषम बाहु त्रिभुज जिसका कोई भी साइड बराबर नहीं होता है, ऐसे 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 अगर कोई triangle है, इसका बोलेंगे तो इसे कैसे निकलता है, इसका निकलता है दोस्त S into S minus A into S minus B into S minus C root, where S is equal to A plus B plus C upon two. ये फॉर्मूला होता है दोस्त, इसको बोलते हैं सेमी पेरीमीटर। एस मतलब क्या होता है दोस्त, सेमी पेरीमीटर मतलब अर्ध परिमाप। क्या बोलते हैं इसको, अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप बोलते हैं इसको, सेमी पे, सेमी पेरीमीटर बोलते हैं दोस्त, सेमी, सेमी पेरीमीटर बोलते हैं इसको। ये कोई भी स्केलन triangle हो, मान लो इसका साइड ए था, इसका बी है, इसका सी है, तो अगर कोई triangle ए बी सी है, इसका साइड अगर ऐसे लेंगे, एक्चुअली याद रखिएगा जब भी हम लोग एक triangle बनाते हैं, triangle का हम लोग साइड कैसे डिनोट करते हैं, जो एंगल लिखते हैं उसके सामने वाला साइड को उसके स्मॉल लेटर से इंडिकेट करते हैं। जैसे ए है, देखिए हम यहाँ बी लिखे हैं, ठीक है, जबकि सही नहीं है। इसको क्या लिखना चाहिए था हमको, इसको यहाँ पर ए लिखना चाहिए दोस्त हमको। यहाँ पर क्या लिखना चाहिए, यहाँ पर हमको बी लिखना चाहिए, यहाँ सी, ये सही है दोस्त, ठीक है। देखिए सी के सामने वाला सी है, तो इसका मतलब क्या हो गया, अगर इस तरह का triangle है, स्केलन triangle है, विषमबाहु त्रिभुज है, तो इसका हम लोग कैसे निकालते हैं area, root under S into S minus A, S minus B, S minus C, where S is equal to A plus B plus C by two. यह है सेमी पेरीमीटर। अब ये आप बोलेंगे सर अगर ये फार्मूला है स्केलन triangle का तो क्या कहीं भी लागू होगा? दोस्त दुनिया में जितने तरह का भी triangle है सब में ये फार्मूला लगा दीजिएगा, सबका एरिया निकल जाएगा। किसी भी तरह का triangle हो, चाहे वो आपका राइट एंगल triangle हो, चाहे आपका वो स्केल, अ, मतलब क्या बोलते हैं उसको, इक्विलेटरल triangle हो, कोई भी तरह का triangle हो, सब में ये लगेगा, ये फार्मूला सब पे काम करता है दोस्त, सब में इसका एरिया निकल जाता है। तो इस तरह से मोटे तौर पे triangle हमारा सारा एरिया ऐसे बनता है दोस्त। अब हम लोग देखते हैं square में आते हैं दोस्त, फटाफट करके हम लोग सबको पकड़ने की कोशिश करेंगे दोस्त। आज हम लोग सारा फार्मूला को कवर अप करेंगे, सारा फार्मूला हम लोग को आज हो जाना चाहिए, कोई भी हम लोग को रटना नहीं है दोस्त, सारे को समझना है। अब square होता है, square, अ, मतलब क्वाड्रिलेटरल अगर हम बोलेंगे तो ज़्यादा चलेगा। क्वाड्रिलेटरल मतलब होता है दोस्त चतुर्भुज, जैसे हम लोग अभी त्रिभुज पढ़े उस तरह से चतुर्भुज होता है। अब चतुर्भुज में क्या होता है, आप ध्यान से देखेंगे, ये हमारा क्या है, चतुर्भुज होता है। चतुर्भुज मतलब क्वाड्रिलेटरल जो है किसी भी शेप का हो सकता है, जरूरी नहीं कि ऐसा हो, मतलब चार साइड होना चाहिए उसमें, चार भुजा होनी चाहिए, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, क्वाड्रिलेटरल यानी कि चतुर्भुज बोलते हैं दोस्त। ये एक तो ऐसा होगा कि नॉर्मल कोई भी ऐसे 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 हो सकता है, कोई भी शेप का हो सकता है, इसका आकार कुछ भी हो सकता है, चार साइड बस होना चाहिए, दैट्स ऑल। अब इसका एक सिंपल सा इसका प्रॉपर्टी होता है कि कोई भी क्वाड्रिलेटरल का चारों एंगल का सम, इंटरनल एंगल का जो सम होता है वो आपका 360 डिग्री होता है, 360 डिग्री होता है। दोस्त हाँ एक चीज़ भूल गए triangle बताने के लिए, triangle में तीनों एंगल का सम 180 डिग्री होता है। ये जो triangle है इसके तीनों एंगल का सम, जैसे ए बी सी है तो angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degree होता है। अरे यहाँ पर अगर मान लेते हैं ए बी सी डी हो, कोई भी क्वाड्रिलेटरल हो, तो इसके चारों एंगल का जो सम होगा, जैसे angle A plus angle B plus angle C plus angle D is equal to 360 degree होगा दोस्त। एक क्वाड्रिलेटरल का एक बेसिक, अ, क्राइटेरिया है, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, क्वाड्रिलेटरल को हम लोग अब हम लोग अलग-अलग करके पढ़ते हैं। क्वाड्रिलेटरल तो एक ऐसा हो गया, और दूसरा क्वाड्रिलेटरल तो parallelogram बोलते हैं उसको दोस्त, जिसको समानांतर चतुर्भुज बोलते हैं, parallelogram. अब आप समझेंगे parallelogram कितने तरह का होता है, फटाफट हम लोग समझते हैं parallelogram कितने तरह का होता है, सबको हम लोग कवर अप करने की कोशिश कर रहे हैं दोस्त। parallelogram दोस्त हमारा बहुत तरह का होता है, ठीक है। parallelogram मतलब जिस parallelogram बोलते किसको हैं दोस्त, पैरेलल मतलब समानांतर, parallelogram मतलब समानांतर चतुर्भुज। समानांतर मतलब जिसके आमने सामने की भुजा क्या हो, समानांतर हो। तब आप हमसे पूछेंगे सर समानांतर का डेफिनेशन क्या होता है, फटाफट समझते हैं। दो, कोई भी दो लाइन, कोई भी दो लाइन को अगर हम लोग किसी भी डायरेक्शन में, मतलब लेफ्ट या राइट, अगर एक्सटेंड करें दोनों लाइन को, अगर दो लाइन को लेफ्ट में या फिर राइट में, कोई भी डायरेक्शन में अगर आप उसको बढ़ाते हैं तो इन दोनों की जो बीच की दूरी होगी वो हमेशा बराबर होगी। क्लियर है? पहला कंडीशन क्या बोले, दोनों के बीच की दूरी हमेशा बराबर होगी, अगर लेफ्ट में बढ़ाएँ या फिर राइट में बढ़ाएँ, यानी ये डिस्टेंस जो है ऑल टुगेदर हमेशा इक्वल होगी, यानी कि बराबर होगी, दूरी हमेशा बराबर होनी चाहिए, पहला। और दूसरा, ये दोनों लाइन एक दूसरे को कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करेगी। समझ में आ रहा है दोस्त? इंटरसेक्ट यानी कि एक दूसरे को कभी नहीं काटेगी, कभी कभी नहीं काटेगी, इंटरसेक्ट नहीं करेगी सर, इंटरसेक्ट नहीं करेगी, कभी नहीं करेगी। अगर इंटरसेक्ट कर देती है तो पैरेलल नहीं होगी। यानी दो, दो कंडीशन हो गया। पहला कंडीशन क्या हो गया, इन दोनों के बीच की दूरी हमेशा बराबर होगी और ये दोनों एक दूसरे को कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करेंगे, यानी कि पैरेलल लाइन का एक कंडीशन हो गया। ठीक है, चलिए अब हम लोग बात करते हैं parallelogram की। फटाफट समझते जाएँगे दोस्त, चलो ठीक है। parallelogram कितने तरह का होता है सर? शुरुआत करते हैं square से। square हमारा एक parallelogram है। क्यों? आमने सामने का जो साइड है, भुजा है, वो क्या है, समानांतर है, पैरेलल है। क्लियर है? तो square हो गया हमारा ए बी सी डी। अब हम अब क्या बताए थे, चारों में सेम डैश मार्क लगा देंगे दोस्त। इसका मतलब ये हो गया कि मेरा ये क्या है, चारों साइड जो है बराबर है और पैरेलल भी है और चारों एंगल 90 डिग्री का भी है। 90 डिग्री को दोस्त ऐसे इंडिकेट करते हैं, अगर ये साइन लग गया मतलब ये 90 डिग्री है। तो अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज है जो हम लोग को समझ लेते हैं, फटाफट समझते हैं दोस्त। इसका प्रॉपर्टी ये हो जाता है कि चारों साइड बराबर है, पहला। सारे प्रॉपर्टी को हम लोग फटाफट समझते हैं, ध्यान से देखिएगा, नोट करते जाइएगा, अपने नोटबुक लेके बैठेंगे और फटाफट नोट करते जाएँगे। चारों साइड बराबर होगा, पहली प्रॉपर्टी। दूसरा, चारों एंगल 90 डिग्री का होगा, चारों angle, angle A, angle B, angle C, angle D, कितना होगा, 90 डिग्री। तीसरी प्रॉपर्टी, सब आमने सामने का जो साइड होगा वो पैरेलल होगा। क्लियर है? 90 डिग्री है तो ऑल टुगेदर ये पैरेलल ही हो जाएगा आमने सामने। अगला प्रॉपर्टी होगा इसका जो डायगोनल होगा, डायगोनल किसको बोलते हैं दोस्त? अपोजिट एंगल को मिलाने वाली रेखा, the line joining opposite angles. Clear है? ये अपोजिट एंगल कहलाता है।
डी बी जो है अपोजिट एंगल है, ए और सी अपोजिट एंगल है, यानी जिसको डायगोनल्स होंगे A C and B D, ये दोनों क्या होंगे? ये दोनों एक दूसरे को परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करेंगे। क्या करेंगे दोस्त? परपेंडिकुलर बाइसेक्ट, यानी कि लंब समद्विभाजक, परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करेंगे दोस्त। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? लंब समद्विभाजक, लंब समद्विभाजक बोलते हैं दोस्त इसको। यानी कि लंब समद्विभाजक क्यों बोले? क्योंकि ये, ये भी 90 डिग्री होता है दोस्त। क्लियर है? यानी कि square में जो डायगोनल्स होते हैं एक दूसरे को परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करते हैं। बाइसेक्ट करने का मतलब होता है बराबर बराबर भाग में बांटेंगे। डायगोनल्स भी बराबर होते हैं दोस्त, इसके डायगोनल्स भी बराबर होते हैं, डायगोनल बराबर भी होते हैं, परपेंडिकुलर बाइसेक्ट भी करते हैं। अगर इस square का साइड अगर ए होता है, साइड अगर ए होता है तो ए मतलब ए इधर भी होगा, ए इधर भी होगा, ए इधर भी होगा, यानी ए चारों तरफ होगा। तो इसका एरिया क्या होगा? एरिया होगा ए square. एरिया क्या होगा? ए square, मतलब भुजा का square. क्लियर है दोस्त? यानी कि वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है वो भुजा square होता है, यानी कि साइड का square होता है दोस्त। पहला चीज क्लियर हुआ। इसके डायगोनल की लंबाई क्या होगी? A B is equal to what? A B नहीं, क्या था? A C. A C is equal to B D is equal to क्या होता है? रूट अंडर, क्या लिखें दोस्त? टू इंटू साइड, सही है? चलो ऐसा होता है। आप बोलेंगे सर कैसे होता है, ये फॉर्मूला रटना है क्या? नहीं, आप सिंपल देखो ना, इसी को अगर हम टुकड़े में बांट देते हैं, ऐसा देख लो, ये अगर इसका हम आधा लें, ये क्या है? डी है, ये बी है, ये सी है, आधा हो गया। ये साइड ए था, ये साइड ए था ना, हमको यही ना निकालना है। पाइथागोरस सिर्फ क्या बोलता है? Hypotenuse is equal to, hypotenuse equal to क्या आता है? Root under A square plus A square, L square plus B square होता है, यानी कि टू ए ए square होता है। यानी कि ए square है तो ये बाहर आ जाएगा दोस्त और रूट टू अंदर आ जाएगा। ये ना लिखें दोस्त, यहाँ पे देखिए रूट टू इंटू साइड, यानी कि square का जो विकर्ण होता है, डायगोनल बोले तो विकर्ण, square का जो डायगोनल होता है उसका फॉर्मूला होता है root two into side, root two into side, root two into एक भुजा, ये इसका विकर्ण का लंबाई होता है। क्लियर है दोस्त? क्या क्या सीख लिए फटाफट एक बार रिकैप कर दें। square में ये क्या है हमारा वर्ग पढ़ रहे थे, यानी कि square पढ़ रहे हैं।
square पढ़ रहे हैं। square का फटाफट एक बार रिकैप करते हैं। चारों साइड बराबर होता है, पहला। दूसरा, चारों एंगल 90 डिग्री का होता है, ठीक है। तीसरा, ये जो डायगोनल है परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करते हैं, यानी कि लंब समद्विभाजक होते हैं। चलो अगला हो गया कि इसके डायगोनल जो होते हैं आपस में बराबर होते हैं, क्लियर है दोस्त। अगला, इसका एरिया जो होता है भुजा square होता है, यानी कि साइड square होता है। उसके बाद डायगोनल की लंबाई यानी कि विकर्ण की लंबाई कितनी होती है दोस्त, रूट टू इंटू साइड, जैसे कि यहां निकाला हुआ है। एक और, इसका पेरीमीटर क्या होता है? पेरीमीटर बोले तो इसकी परिमिति यानी परिमाप, यानी कि चारों साइड का लंबाई कितना होता है दोस्त, जोड़ दो चारों साइड को निकाल के, इसका पेरीमीटर क्या होगा? इसको हम लोग परिमाप भी बोलते हैं दोस्त, इसको परिमिति भी बोलते हैं। परिमिति क्या हो जाता है? A plus A plus A plus A, sum of all side four A, इसकी परिमिति हो गई। तब आपसे अगर कोई पूछेगा कि what is the definition of perimeter of any geometrical figure, तो इसका एक सबसे बढ़िया डेफिनेशन आपको देते हैं दोस्त, कोई रटने की जरूरत नहीं है। Sum of, sum of the total length of any geometrical figure of the outer boundary, इसको ऐसे बोलें, the total length of outer boundary of any geometrical figure is known as perimeter. मतलब किसी भी तरह का ज्योमेट्रिकल फिगर हो, चाहे वो triangle हो, क्वाड्रिलेटरल हो, parallelogram हो, आ, आपका, उम, क्या बोलते हैं, कोई भी चीज हो, किसी भी तरह का ज्योमेट्रिकल फिगर हो, ऐसे भी होगा तो चलेगा, ऐसे भी होगा तो चलेगा, ऐसे भी हो तो चलेगा, ऐसे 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 भी होगा तो चलेगा, कैसे भी हो। हम क्या बोले, length of outer boundary. Outer boundary क्या है इस फिगर का? ये हमारा आउटर बाउंड्री है, ये ऐसे जैसे चल रहा है ना, ये हमारा आउटर बाउंड्री है। इसकी टोटल लंबाई, टोटल लंबाई अगर हम यहां से चलना शुरू करते हैं तो बस ऐसे लेते हैं, ऐसे ऐसे करते जाएंगे, ऐसे ऐसे करते जाएंगे, ऐसे ऐसे करते जाएंगे और यहां तक पहुंच जाएंगे जहां शुरू किए थे। इसकी टोटल लंबाई लेंगे and that becomes your perimeter. In the same fashion ये circle का भी, ये square का भी, और ये वाला इस तरह का डिजाइन जो है इसका भी, जैसे है वैसा। Length of the outer boundary of any geometrical figure is known as perimeter of that geometrical figure. ठीक है, वही उसकी बाहरी लंबाई को हम लोग उसका परिमिति बोलते हैं। ठीक है, परिमिति हो गया, square हो गया दोस्त। अब करते हैं rectangle, फटाफट करते हैं दोस्त, हम लोग को सारा पकड़ना है दोस्त, हम लोग को बहुत सारा सीखना है। क्लियर है?
चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, ये हम लोग किसका पढ़ते हैं, rectangle का, जिसको हम लोग आयत बोलते हैं दोस्त। आयत यानी कि rectangle, rectangle बोलते हैं। जैसे मान लो ए बी सी डी हमारा एक rectangle है, सिंपल, इसकी लंबाई एल होती है, इसका चौड़ाई बी होता है, यानी कि लेंथ इंटू ब्रेथ। अब क्या हो गया, इसमें जो होता है चारों साइड आपस में बराबर नहीं होता, आमने सामने का साइड बराबर होता है और पैरेलल होता है। देखिए अब दोनों अलग है ना लेंथ, इसलिए देखिए इसको डबल डैश कर दिए हैं आमने सामने को, इसको सिंगल डैश करें ताकि हम लोग को पता चल रहा है कि ये दोनों बराबर है और ये दोनों बराबर है। चारों एंगल 90 डिग्री का होता है, इसका डायगोनल जो होता है बराबर होता है, बट ये परपेंडिकुलर बाइसेक्ट नहीं करते हैं, ये लोग सिर्फ बाइसेक्ट करते हैं। डायगोनल्स क्या करते हैं, सिर्फ बाइसेक्ट करते हैं, यानी आधा आधा करता है। जैसे मान लेते हैं ये तीन हो गया तो ये भी तीन होगा, ये मान लेते हैं चार होगा। देखिए हम क्या बोले थे, हर लाइन को अलग अलग डिनोट करना होता है। अब चूंकि दोनों डायगोनल बराबर है तो इसको हम लोग तीन लाइन से डिनोट कर सकते हैं, ठीक है, यानी सारे ये बराबर होते हैं, ठीक है। सिर्फ बाइसेक्ट किया है, परपेंडिकुलर बाइसेक्ट नहीं करता है rectangle में, ठीक है। चारों एंगल 90 डिग्री का होगा, डायगोनल आपस में बराबर होंगे, यानी कि A C is equal to B D होगा। क्लियर है? और सब आपस में बराबर होंगे, यहां तक क्लियर है। अब इसका जो एरिया होता है, क्या बोलेंगे दोस्त, एरिया क्या होता है, एल इंटू बी होता है, लंबाई गुने चौड़ाई, एरिया ऑफ rectangle लंबाई गुने चौड़ाई होता है। इसका पेरीमीटर क्या होता है दोस्त, इसका जो पेरीमीटर होगा क्या होगा, लंबाई एल प्लस चौड़ाई बी प्लस लंबाई एल प्लस चौड़ाई बी, यानी कितना हो गया two L plus two B. इसका मतलब टू कॉमन ले लेंगे, L plus B, this becomes your formula of perimeter of rectangle, यानी rectangle के पेरीमीटर का फार्मूला हो गया two into L plus B, यानी कि लंबाई जोड़ चौड़ाई, ठीक है। ये हो गया हमारा। कोई दिक्कत है दोस्त? चलो ठीक है, अब हम लोग आगे बढ़े। चलो ठीक है, अब इसके बाद क्या होता है हमारा रोम्बस होता है। रोम्बस भी हमारा दोस्त parallelogram ही है। रोम्बस क्या हो गया, रोम्बस मतलब होता है समचतुर्भुज, समचतुर्भुज यानी कि चारों साइड इसका भी बराबर होगा, सम, सम मतलब चारों साइड बराबर होगा। तो आप बोलेंगे सर, अ, square में भी तो आप बोले थे कि चारों साइड बराबर होता है, रोम्बस में भी चारों साइड बराबर होता है, बोलते हैं समचतुर्भुज। समचतुर्भुज दोस्त हिंदी बहुत कठिन है, रोम्बस बोलते हैं इसको। अब क्या बोलते हैं सर, चारों साइड बराबर होता है। सर आप बोलेंगे सर square में और रोम्बस में क्या अंतर था, इसमें भी चारों साइड बराबर, उसमें चारों साइड बराबर है, दोनों में अंतर क्या है दोस्त, ध्यान दीजिएगा। इसका चारों एंगल 90 नहीं होता है, जबकि square का चारों एंगल 90 डिग्री होता है। ध्यान देखिएगा, सबसे बड़ा डिफरेंस, चारों एंगल 90 डिग्री इसमें नहीं होता है और उसमें चारों एंगल 90 डिग्री होता है, ये सबसे बड़ा डिफरेंस है। दूसरा, square में दोनों डायगोनल बराबर होते हैं, इसका दोनों डायगोनल बराबर नहीं होता। ये दो छोड़ के बाकी सब सेम है, बाकी सेम है square का और इसका, मतलब सेम क्या क्या है अब बता देते हैं। चारों साइड बराबर हो गया पहला, डायगोनल आपस में परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करते हैं, ठीक है दोस्त, उसमें भी करता था इसमें भी करते हैं, क्लियर है, यानी ये 90 डिग्री हो गया, ठीक है। इसका जो एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेथ होता है, एरिया जो होता है एरिया लेंथ इंटू ब्रेथ होता है। पेरीमीटर वही होता है, फोर इंटू ए होता है, अगर चारों साइड ए रहेगा तो फोर इंटू ए हो जाएगा। अरे हाँ, इसका, इसका डायगोनल आपको नहीं पता है, इसका डायगोनल क्या होता है, इसका डायगोनल, इसका डायगोनल जो होता है आपका क्या निकल जाता है, root under L A square plus B square इसका, यानी कि डी मतलब हम यहां लिख दें ए सी और बी डी। अच्छा, अब यहां पर एक चीज आपको समझना है, अगर मान लीजिए कि यहां पर जो, अ, रोम्बस आपको दिया हुआ है, रोम्बस का तो हाइट आपको नहीं दिया हुआ है, जब आपको हाइट नहीं दिया हुआ है तो आप एल इंटू बी कैसे करेंगे, आप नहीं कर सकते हैं। तब आपको क्या करना पड़ेगा, इसका जो फॉर्मूला होगा एरिया का one by two into D one into D two निकलता है, डायगोनल वन और डायगोनल टू, एक डायगोनल वन एक दूसरा डायगोनल टू, इस फॉर्मूला से रोम्बस का एरिया निकलेगा। रोम्बस का एरिया कैसे निकलता है दोस्त, diagonal one into diagonal two, one by two into D one into D two, इससे इसका आपका एरिया निकल जाएगा, पेरीमीटर ये रहेगा, क्लियर है। अगला होता है parallelogram. parallelogram का क्या होता है, हाँ इसमें एक चीज और, आमने सामने का एंगल बराबर होता है, यानी कि ये एंगल इसके बराबर होगा और ये एंगल इसके बराबर होगा, ठीक है, क्लियर हो रहा है दोस्त, चलो ठीक है। अब parallelogram किसको बोलते हैं, parallelogram में ऐसा होता है। parallelogram का खासियत क्या है, जैसे हमारा rectangle होता है इसी का बनता है, इसमें आमने सामने का जो साइड होता है ना, ये आमने सामने का जो साइड होता है ना, ये बराबर होता है, ये एंगल इसके बराबर होगा और ये वाला एंगल इसके बराबर होगा। डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं सिर्फ, ये इसके बराबर हो जाता है और ये इसके बराबर होगा। ठीक है, याद रखिएगा। देखिए rectangle में क्या था, चारों जो बाइसेक्टेड जो डायगोनल्स हैं बराबर होते थे, इसमें देखिए अलग अलग है। क्यों? एंगल जैसे ही बदल जाएगा तो इसकी लंबाई भी तो बदल जाएगी। ये लंबाई ज़्यादा बड़ा है, ये लंबाई कम बड़ा है, तो साइज भी तो छोटा बड़ा हो जाएगा दोस्त। इनका साइज अलग होगा, इनका साइज अलग होगा। एंगल यहाँ पर देख रहे हैं बाइसेक्ट कर रहा है, डायगोनल क्या कर रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है। इसका एरिया बिल्कुल वैसे ही निकलेगा, एल इंटू बी निकलता है एरिया, पहला चीज। और आपका जो इसका पेरीमीटर होता है बिल्कुल यही निकलता है, two into L plus B, two into L plus B, ये क्या निकलता है पेरीमीटर। पेरीमीटर को अगर हम लोग पी से निकलें और एरिया को अगर हम लोग ए से लिखते हैं तो P is equal to two into L plus B होगा और एरिया होगा एल इंटू बी। क्लियर हो रहा है दोस्त? ये हो गया हमारा parallelogram. parallelogram को हम लोग ऐसे इंडिकेट करते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग आते हैं अपने, आपका एक और बचता है दोस्त, वो बचता है समलंब चतुर्भुज, जिसको ट्रैपिज्म बोलते हैं दोस्त। ठीक है, समलंब चतुर्भुज जिसको ट्रैपिज्म बोलते हैं। ट्रैपिज्म को कैसे निकालेंगे समझना है, ट्रैपिज्म कैसे काम करता है। ट्रैपिज्म, ये हमारा ट्रैपिज्म है दोस्त। ट्रैपिज्म का क्या होता है, इसमें दो साइड पैरेलल होता है, ये दोनों पैरेलल होता है, बराबर नहीं होता, पैरेलल होता है, और दो नॉन पैरेलल साइड होते हैं। दो पैरेलल साइड होंगे यानी कि A B parallel C D होगा। ये दोनों पैरेलल साइड होते हैं और ये दोनों क्या होंगे, नॉन पैरेलल साइड होंगे। तो इसका एरिया कैसे निकलता है, अगर ये इसका परपेंडिकुलर हाइट है, क्या बोलते हैं दोस्त, परपेंडिकुलर हाइट है, तो इसका एरिया निकल जाता है one by two into sum of parallel side, यानी कि A B plus C D into height. अगर मान लो ये ई है तो ए इंटू ई, ये इसका एरिया निकल जाएगा। Area is equal to one by two into sum of parallel side into height. ये निकलेगा ट्रैपीज्म, यानी कि समलंब चतुर्भुज, समलंब चतुर्भुज, इसको ट्रैपीज्म बोलते हैं दोस्त, Z I U M, trapezium बोलते हैं इसको।
समलंब चतुर्भुज का एरिया ऐसा निकलता है, ठीक है। पेरीमीटर चारों साइड को जोड़ देंगे। इसमें एक चीज और होता है, कभी-कभी क्या होता है, जो नॉन पैरेलल साइड होंगे अगर बराबर होंगे, अगर नॉन पैरेलल साइड बराबर हो जाते हैं तो उसको तो हम लोग क्या बोलते हैं, आइसोसेलियस ट्रेपेजियम बोलते हैं दोस्त, ठीक है। आइसोसेलियस ट्रेपेजियम उसको बोल देते हैं हम लोग, जब दोनों नॉन पैरेलल साइड बराबर होंगे तो। क्लियर है दोस्त? यहां तक हमको लगता है कि हम लोग अपना जो नॉर्मल जो Mensuration है ये हम लोग क्लियर कर लिए हैं दोस्त। अब इसके बाद हम लोग ये सब सारा टू डी पढ़ रहे थे। क्या पढ़े दोस्त? टू डी। टू डी बोले तो 2 dimensional figure हम लोग पढ़े, 2 dimensional figure. अच्छा एक छूट रहा है दोस्त, circle छूट रहा है हमारा, circle भी हमारा 2 डायमेंशनल है, इसको भी पढ़ लेते हैं। ये मान लेते हैं circle है, ये पॉइंट पी है, ये सेंटर ओ है, ये रेडियस होता है तो आर होता है, रेडियस क्या होता है, आर होता है। और ये हमारा मान लेते हैं एक डायमीटर है ए बी, यानी ए ओ बी जो है हमारा क्या है, डायमीटर है, डायमीटर, ठीक है। और ओ पी हमारा क्या है, रेडियस है, रेडियस बोले तो त्रिज्या और डायमीटर बोले तो व्यास, ठीक है, ये व्यास या त्रिज्या है। अब कोई आपको बोले कि what is the area of this circle, तो एरिया जो होता है पाई आर square होता है। एरिया क्या होता है, पाई आर square. और इसका पेरीमीटर कितना होता है, पेरीमीटर, हाँ एक चीज और, circle के पेरीमीटर को हम लोग सरकमफ्रेंस बोलते हैं, ठीक है। क्या बोले, circle के पेरीमीटर को हम लोग सरकमफ्रेंस बोलते हैं। सरकमफ्रेंस क्या हो जाता है दोस्त, इसका 2 पाई आर होता है, 2 पाई आर होता है इसका सरकमफ्रेंस। पेरीमीटर बोले या फिर सरकमफ्रेंस बोले, 2 पाई आर होगा और इसका एरिया जो होता है पाई आर square होगा। यहां तक क्लियर है? इसमें छोटा सा चीज और आपको बता देते हैं जो समझना आसान होगा। देखिए दोस्त, मेरे पास आ, इतना बढ़िया कॉपी रखने का फायदा देखिए, हम तुरंत अपना काम कर लेते हैं। तो कहते हैं नया फिगर बन गया मेरा, देखिए झट से एक नया फिगर मेरा बन गया। आप लोग को थोड़ा कष्ट होगा, आप लोग नया बनाएंगे, आप लोग पुराने में नहीं काम करेंगे, आप लोग अपने लिए एक नया circle बनाएंगे। अब ये circle है, मान लेते हैं इसका सेंटर है, ठीक है। अब इसको हम लोग क्या बोलते हैं, यहां से यहां तक की जो दूरी होगी ना, इसको हम लोग आर्क बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्त, आर्क, यानी हम लोग हिंदी में इसको चाप बोलते हैं। ये चाप है, आर्क, ठीक है। और ये सेंटर है, सेंटर से अगर यहां से यहां तक का अगर हम मिला दें और ये एंगल अगर थीटा है तो इसका शेडेड पोर्शन का एरिया क्या होगा, इसका एरिया क्या होगा? शेडेड पोर्शन का area, area of shaded portion, shaded portion क्या बोलेंगे इसको? त्रिज्य खंड भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्त? त्रिज्य खंड, त्रिज्य खंड, त्रिज्य खंड का एरिया क्या होता है? Theta by 360 into pi r square. अब आपको एक चीज समझना है यहां पर, थीटा क्या है? ये दोनों त्रिज्या के बीच का बनने वाला जो एंगल होता है ना दोस्त, उसको हम लोग थीटा बोलते हैं। थीटा बाई 360, 360 क्यों लगा है? 360 इसे लगा है कि सेंटर पर बनने वाला कोण कितना होता है, circle के, वृत्त के सेंटर पे बनने वाला कोण होता है 360, 360 डिग्री का एंगल बनता है। अब 360 डिग्री ये फॉर्मूला कैसे बन गया? आप हमसे पूछेंगे सर ये फॉर्मूला कैसे बन गया? एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, हम क्या निकाले, इसका एरिया निकाले। अब देखिए फॉर्मूला बहुत ईजी है, बहुत ईजी है। जैसे 360 डिग्री का एंगल बनता है, यानी 360 मतलब यहां से शुरू हुआ फिर एक चक्कर लगा लिया, यानी कितना एंगल बना? 360 डिग्री, यानी कि 360 डिग्री का एंगल बनता है तो उसका एरिया कितना होता है? पाई आर square. कितना होता है एरिया भैया? पाई आर square एरिया होता है। यानी कि 360 डिग्री का एंगल बनेगा तो एरिया कितना होगा? पाई आर square. और एक डिग्री का बनेगा तो कितना हो जाएगा भैया? बताइए बताइए, pi r square upon 360 degree. अब यही यहां मेरा एंगल कितना है भैया? थीटा है ना, तो थीटा डिग्री का जब एंगल बनेगा तो क्या हो जाएगा? Pi r square upon 360 degree into theta. अगर इसको हम लोग अपने थोड़ा अरेंज कर लें अपने समझने के लिए तो क्या बनेगा? Theta upon 360 pi r square. ये हमारा बन गया ये त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। समझ में आया दोस्त? चलो एक चीज और बताते हैं। अब कोई आपसे ये पूछ दे कि भैया ये एपी का लंबाई बताइए। एपी मतलब क्या? ये circumference, I am talking about circumference. ये सरकमफ्रेंस का जो हिस्सा है, पार्ट है, I want to know the length of this part. हमको उसकी लंबाई बताइए। जो, जो आर्क है ना, जो चाप है, उसकी लंबाई बताइए तो कितना होगा? कुछ दिमाग में आ रहा है? सोचिए सोचिए, जल्दी जल्दी सोचिए, जल्दी। चलो मैं बताता हूं। अब देखिए सिंपल, फिर वैसे ही करेंगे जैसे इसको किए हैं। जैसे अगर 360 डिग्री एंगल बनता है तो इसका सरकमफ्रेंस कितना होता है दोस्त? 2 पाई आर होता है, है ना? सरकमफ्रेंस कितना होता है? 2 पाई आर. क्लियर है? यानी कि 360 डिग्री का एंगल बनेगा तो सरकमफ्रेंस कितना होगा? 2 पाई आर होगा। तो एक डिग्री का एंगल बनेगा तो कितना होगा भैया? 2 pi r upon 360 degree.
क्लियर है? तो थीटा डिग्री बनेगा तो कितना होगा? थीटा डिग्री बनेगा तो two pi r upon three sixty degree into theta. तो इसको अपने अपना अरेंज कर लेते हैं अपने लिए, थीटा अपॉन थ्री सिक्सटी और टू पाई आर, ये बन गया हमारा इस आर्क की लंबाई। क्या निकल गया ये? Length of the arc, length of the arc, यानी कि चाप की लंबाई। क्या लिखेंगे? चाप की लंबाई। हमारी राइटिंग दोस्त बहुत अच्छी है, थोड़ा मैनेज कीजिएगा प्लीज, ठीक है। इतना निकलता है, क्लियर है। इसकी लंबाई निकल गई इतनी और इसका एरिया निकल गया इतना। थीटा का वैल्यू आप जितना मर्जी उतना बढ़ाइए घटाइए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। बन रहा दोस्त? चलो हो गया। ये था दोस्त हमारा टू डी में, ठीक है। ये टू डी का हम लोग पढ़ रहे थे, टू डी में हम लोग लगभग मोटा मोटी सब पढ़ लिए हैं दोस्त। अब हम लोग की बारी आएगी थ्री डी की। थ्री डी मतलब क्या होता है? थ्री डी का मतलब होता है हम लोग पढ़ रहे हैं क्यूब, क्यूबॉइड, सिलेंडर, कोन, स्फेयर, ये सब हम लोग पढ़ेंगे दोस्त थ्री डी फिगर में, ठीक है। थ्री डी फिगर का हम लोग अब पढ़ेंगे अगले वीडियो में दोस्त, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको जितना हम लोग यहाँ पर पढ़े हैं उसको थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा। कुछ प्रॉब्लम्स होंगे उसको आप अपने बुक से बनाइएगा, उसका प्रॉब्लम भी हम आपको सॉल्व करवाएंगे दोस्त, हर एक का प्रॉब्लम सॉल्व करवाएंगे। कॉम्पिटिटिव लेवल का बुक लेंगे, जो प्रॉब्लम बुक में दिया रहेगा हम लोग उसको सॉल्व करने का ट्राई करेंगे। कुछ आपको हम करवा देंगे यहाँ पर क्लास में, कुछ आप लोग घर पे करेंगे। क्लियर है? तो टू डी का हम लोग आज सारा क्लियर कर लिए हैं, अब हम लोग थ्री डी का करेंगे अगले वीडियो में। लगता है कि आप लोग को सब समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया दोबारा से इसको, इस वीडियो को दोबारा से देखिएगा, हर एक पॉइंट को समझने की कोशिश कीजिएगा, सारा कैरेक्टरिस्टिक को याद रखिएगा दोस्त। जैसे square का हम समझे, आपका rectangle का समझे, parallelogram का समझे, रोम्बस का समझे, सबको बार बार सुन लीजिएगा, दो तीन बार सुन लीजिएगा, पूरा बढ़िया से दिमाग में बैठ जाएगा, दो चार प्रॉब्लम सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। और बाकी हम लोग अगले वीडियो में थ्री डी बनाएंगे, उसके बाद हम लोग प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और फिर रटने की ज़रूरत ही नहीं होगी दोस्त, रटना ही नहीं है। थ्री डी में हम लोग सारा फार्मूला को इस बेहतरीन तरीके से पढ़ेंगे दोस्त, एक भी रटना नहीं पड़ेगा। रटना तो आप भूल जाइए, हम आपको क्यूब, क्यूबॉइड, सिलेंडर, कोन जबरदस्त तरीके से सिखाने वाले हैं दोस्त, एकदम लाजवाब, रटना नहीं पड़ेगा, रटना तो आप भूल जाएंगे दोस्त, ठीक है। अगले वीडियो में मिलते हैं, थैंक यू दोस्त, बाय।